Fourth good morning class fourth आज हम आपको Hindi सेकंड का ट्वेंटी लेसन नंबर पढ़ाएँगे संवाद लेखन, यानी कि बातचीत, यानी कि वार्तालाप। बच्चों, जब दो या दो से अधिक लोगों को आपस में बातचीत करने सुनते हैं आप तो वही आपका क्या है, संवाद कहलाता है। हम क्या करते हैं अपनी दैनिक मतलब रोज़ के कामों में अनेक बात, लोगों से बातचीत करते हैं और खूब बातें करते हैं। जैसे अपने दोस्तों से बातें करना हुआ, अपने परिवार में बातें करने हुआ, बातों में क्या शामिल होता है, कुछ पूछते हैं, कुछ बताते हैं, खुशी, दुख, सुख, बहुत सारे भाव इसमें प्रकट होते हैं, है ना बच्चों? कहीं हम दुकान पे कुछ लेने जाते हैं तो भी हम बातचीत करते हैं। कुछ पूछना होता है दुकान पे कितने की है, कैसी है, क्या फ़ायदे हैं, तो भी हम संवाद का ही यूज़ करते हैं। तो यही बच्चों संवाद कहलाता है। अब संवाद लेखन क्या है? संवाद लेखन में बच्चों क्या होता है कि हम जो है संवाद लिखते समय ये ध्यान रखना चाहिए सबसे पहली बात कि वाक्य छोटे हों और सरल हों, ठीक है ना। यदि आवश्यकता ना हो तो फिर जो है ज़रूरत से ज़्यादा बात करने की या बात लिखने की ज़रूरत नहीं है। अननेसेसरी कुछ भी लिखना बेकार है। जो टप हम पॉइंट पे बात कर रहे हैं उसी पॉइंट पे हमें बात करनी चाहिए छोटे-छोटे वाक्यों के साथ। अब जैसे आपकी किताब में भी एक एग्जाम्पल दिया हुआ है, एक छोटा सा संवाद दिया है, जैसे कि गोपाल और एक राही के बीच की बातचीत है। देखिए कितने अच्छे से दिया हुआ है बुक में कि गोपाल कहता है सुनिए डाकघर कहाँ है, तो राही कहता है डाकघर स्टेशन के पास है। फिर गोपाल छोटे से सेंटेंस में पूछता है स्टेशन यहाँ से कितनी दूर है, राही बताता है स्टेशन यहाँ से लगभग तीन किलोमीटर दूर है। गोपाल फिर पूछता है स्टेशन के लिए यहाँ से कौन सी बस मिलती है, तो राही कहता है स्टेशन के लिए यहाँ से चार नंबर की बस मिलती है। अब दूसरा एग्जाम्पल आपकी बुक में ही बच्चों दिया है संवाद में। संवाद में हाँ या नहीं वाले प्रश्न भी पूछ सकते हैं, जैसे कि गोपाल यह स्टेशन जाएगी, यह बस स्टेशन जाएगी, तो राही कहेगा नहीं यह बस स्टेशन नहीं जाएगी। गोपाल स्टेशन वाली बस यहीं आएगी, राही क्या बोलता है हाँ स्टेशन वाली बस यहीं आएगी। तो इस तरीके के छोटे-छोटे वाक्यों के द्वारा हम क्या करते हैं, संवाद लेखन करते हैं। बच्चे इसी तरीके से आपकी बुक में एक और भी संवाद दिया हुआ पिता और पुत्र के बीच में, पिता और पुत्र के बीच में, जैसे कि पुत्र, पिताजी मुझे पचास रुपये चाहिए। पिता, पचास रुपये का क्या करोगे बेटा, क्वेश्चन मार्क के साथ। पुत्र, मेरे मित्र का जन्मदिन है, मैं उसे एक पुस्तक दूंगा। पिता, पुस्तक ही क्यों, कुछ और क्यों नहीं? पुत्र, पिताजी मुझे पुस्तकें पढ़ने का शौक है, मैं उसे कहानियों की अच्छी सी पुस्तक दूंगा। पिता, तब तो ठीक है।
तो इस तरीके के छोटे छोटे वाक्यों के द्वारा संवाद हम लिख सकते हैं। बहुत सारे एग्ज़ाम्पल आ सकते हैं। एक दुकानदार और एक व्यक्ति के बीच में बातचीत, दो औरतों के बीच में बातचीत, किसी टॉपिक को लेके बातचीत। तो किसी, अब जैसे मैंने कह दिया ताजमहल बहुत सुंदर है, इस पर तीन व्यक्ति, तीन मित्रों के बीच बातचीत, तीन से भी ज़्यादा हो सकते हैं। कम से कम बातचीत के लिए दो लोग तो होने चाहिए, चाहे हम संवाद लेखन लिखें या हम संवाद करें, है ना। अकेले तो हम बात नहीं कर सकते, संवाद लेखन में कम से कम दो लोगों का होना ज़रूरी है। और वैसे भी मौखिक भी अगर हम संवाद करते हैं तो दो लोगों से अधिक भी हो सकते हैं, लेकिन कम से कम तो दो लोग होने चाहिए। अकेला व्यक्ति तो कोई बात कर ही नहीं सकता ना। तो बच्चों, आप इस चैप्टर को पढ़ेंगे, कल हम बताएँगे कि आपको कौन से संवाद लेखन को अपनी कॉपी में लिखना है। ओके बच्चों?